स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
शनिदेव को न्याय के देवता के रूप में जाना जाता है। इस बार शनि जयंती 8 मई बुधवार को मनाई जाएगी। शनि कृपा प्राप्त करने के लिए इस दिन कुछ उपाय भी किए जाते हैं। जीवन में चल रही परेशानियों और शनिदेव के अशुभ प्रभाव को दूर करने के लिए शनि जयंती पर दीपक का उपाय करें। शनिदेव की कृपा हासिल करने के लिए हमेशा सरसों का तेल का दीपक जलाया जाता है। शनि जयंती के मौके पर भी इसी तेल का दीपक जलाएं। शनि जयंती के दिन पीपल के समक्ष पांच सरसों के तेल के दीपक जलाएं। माना जाता है कि ऐसा करने से अचानक आने वाली समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है। शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए आप शनि चालीसा का पाठ कर सकते हैं। ऐसा आप दीपक जलाने के बाद पीपल के पास बैठकर भी कर सकते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शनि जयंती के मौके पर पूजा करने से शनिदेव की कृपा बरसती है, वहीं शनि दोष से भी मुक्ति मिल सकती है। वैसे तो आप किसी भी समय दीपक जला सकते हैं, लेकिन कहा जाता है कि पीपल के सामने शाम के समय दीपक जलाने से शनिदेव जल्दी प्रसन्न होते हैं।
हमारी सनातन संस्कृति को हर घर में पहुंचाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक, शेयर और हमें कमेंट भी ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।